मुफ्ती साब ने दर्वाजा खोला उनको घर में एंट्री किया एंट्री करने के बाद मुफ्ती साब अंदर बैटे उनसे कॉडिनेट किया उनसे बात किये तो उन्होंने ये बताया कि मुफ्ती साब के उपर कुछ 153B का मामला दर्ज किया है गुजरात के अंदर जिसकी अब भी मुझे बुलाना चाहते मैं तयार हूँ और चाहिए तो आप अभी मुझे पुलिशेशन में लेके जाना चाहते स्टेटमेंट देने गरे तो मैं तयार हूँ तो उन्होंने मुफ्ती साब यहां पर आये अपना स्टेटमेंट यह सब कुछ दिया बट अभी तक के अब बच चुके हैं लेकिन पुलिस की तरफ से ना 160 नोटिस दिया गया ना 41 का नोटिस दिया गया मुफ्ती साफ का स्टेट्मेंट रेकॉर्ड किया गया है लेकिन अभी तक मुफ्ती साफ को इं लिगडी तरीके से डेटेन करके के रखा हुआ है कुछ बता नहीं रहे हैं को रप्लाइन दे रहे हैं और काफी लोग यहां पर मौझूद है काफी लोग नहीं यहां पर प्रोटेस्ट भी किया लेकिन किसी की भी तरफ से कमिशनर भी आये अडिशनल सीपी साब भी है लेकिन हम लोग ने सब को रिक्वेश्ट किया कि सर आप 41 का कंप्लाइंस कर दीजिए सुप्रीम कोट का गाइडलाइन से रूलिंग है जो प्रांसेट एंटी सेपेट्री वेल 15 डेस का हम लोग को मिलता हम लोग वो लेके कंप्ला लगबक आप 8 गंटे हो चुके हैं 12 बजी उनको घर से लेकर आया गया था 8 गंटे हो चुके लेकिन अभी तक कोई भी कॉडिनेशन नहीं है प्रॉपर तरीके से बताया जा रहा है वो वीडियो के बारे में अभी तक कि कुछ जानकरी नहीं मिले कितना पुराना है क्या है लेकिन अभी उसके उपर किसी की धर्मिक भावना को भड़काया नहीं गया है जो भी इसको गलत तरीके से मैसेज किया गया है और इसके अंदर आप देखेंगे आप खुद वो वीडियो देख सकते हैं उसके अंदर कोई भी तरीके का प्रवोक स्टेटमेंट नहीं है कोई कोई भी रिलीजन कास्ट कम्यूनिटी गवर्मेंट किसी को भी बारे में उसके उपर गलत स्टिपनी मुफ्ती साब नहीं किये कोई स्टेटमेंट नहीं किया गया है सिर्फ इतना है कि पॉलिस स्टेशन के बाहर वहां पे कुछ लोग आरे से वीचपी बजरंग दल के हुआ हुआ है